Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो मुझसे काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट करके एक क्वेश्चन बार बार पूछा है कि सर मैंने अपने यूट्यूब चैनल की जो वीडियोस है उसकी Category गलत डाल दी है, तो क्या मेरी वीडियोस और चैनल जो है मेरा उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा, उससे मुझे क्या क्या नुकसान होंगे, क्या मेरे चैनल की ग्रोथ रुक जाएगी? सर प्लीज़ इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन एक वीडियो बना के बता दीजिए। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपने अपने YouTube videos की category गलत डाल दी है तो उससे आपके चैनल पे क्या फ़र्क पड़ेगा, क्या आपके चैनल की ग्रोथ रुक जाएगी, उससे आपको क्या-क्या नुकसान होंगे, सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं डिटेल में। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पर सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि YouTube पर दो तरह की Category होती हैं। एक तो आपके चैनल की Category जिसको YouTube channel category कहते हैं, और एक आपके वीडियोस की Category. तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि YouTube channel category क्या होती है। यूट्यूब चैनल जब भी आप कोई बनाते हैं तो आप जिस Category का चैनल बनाते हैं, जैसे मान लीजिए आपने जो कुकिंग का चैनल बनाना है तो आपने फूड की Category में वो रख दिया, तो आपकी फूड की Category होगी जिस पे आप कुकिंग की वीडियोस बनाते हैं अपने चैनल के ऊपर और वो डालते हैं। तो ये तो हो गया आपके चैनल की Category. अब बात करते हैं कि YouTube videos की Category क्या होती है। तो जब भी आप कोई वीडियो अपनी यूट्यूब पे अपलोड करते हैं तो अपलोड करते टाइम जहां आप टाइटल, टैग्स, डिस्क्रिप्शन ये सारी डिटेल भरते हैं, वहीं आपको नीचे जो होता है Category का एक ऑप्शन भी दिखाई देता है, जिससे आप अपने YouTube video की Category को चेंज कर सकते हैं, उसमें कोई दूसरी Category भी आप लगा सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर आपकी YouTube video में जो आपकी Category है वो गलत डल जाए तो क्या होगा, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा आपके चैनल के ऊपर। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि मान लीजिए आपका कुकिंग का चैनल है, ठीक है, आप उसमें कुकिंग से रिलेटेड सारी वीडियोस बनाते हैं, खाने की वीडियो बना बना के डालते हैं आप, और मान लीजिए कोई ट्रेंडिंग टॉपिक पे आपने वीडियो बना दी, कोई एंटरटेनमेंट पे आपने वीडियो बना दी, या किसी टैग पे आपने वीडियो बना दी और आपने अपनी वीडियो बना के अपने चैनल के ऊपर डाल दी और उसमें आपने अपनी वीडियो की Category गलत डाल दी, तो आपके चैनल पे आपकी वीडियो पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ आपके चैनल की ग्रोथ पे भी कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि YouTube का जो एल्गोरिदम है वो इतना स्मार्ट हो गया है कि वो आपकी वीडियो जब आप डालते हैं तो उसमें आप जो कीवर्ड्स यूज़ करते हैं उन कीवर्ड्स के अकॉर्डिंग वो आपकी वीडियो की Category को पहचान जाता है, उसे पता लग जाता है कि ये वीडियो किस Category की है और उसके अकॉर्डिंग ही वो उस वीडियो को बूस्ट करता है। जिस Category की वो वीडियो होती है उसी के अकॉर्डिंग उसी तरह की ऑडियंस के पास वो उस वीडियो को भेजता है, रिकमेंड करता है। तो आपको इसमें बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि अगर आपने अपनी वीडियो की Category को गलत डाल दिया है तो आपके चैनल की ग्रोथ रुक जाएगी, आपकी वीडियो पे व्यूज़ नहीं आएंगे, ऐसा कुछ नहीं होता। आपका जो चैनल है उस पर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है। तो उम्मीद करता हूँ अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि अगर आप अपनी YouTube videos की Category को गलत भी डाल देते हैं तब भी उससे आपके चैनल पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपकी वीडियोस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.